गणेशी को उसका पति बड़ी मुश्किल से समझा बुझाकर वापस घर लेकर लौट आया। अब सब शांति से चलता रहा। कोई बहसबाजी नहीं करता था गणेशी के साथ। गणेशी को जो करना वह करे और जो ना करना वो मत करे। कोई भी उसे ना तो आंख दिखाता था और ना ही गुस्सा करता था। वो सब समझ गए थे कि गणेशी से कुछ कहा तो पता नहीं वह क्या कर डाले। अब उसकी ससुराल वाले डरने लगे कि जो घर से सुबह सुबह अकेली भागकर इतनी दूर पैदल जा सकती है तो सोचो वह कोई अनहोनी घटना को भी अंजाम दे सकती है। गणेशी को वो जितनी सीधी साधी समझ रहे थे वो थी नहीं, इसलिए गणेशी के ससुराल वाले थोड़े दिन के लिए शांत हो गए कि इस पागल से कहा सुनी की तो कोई कांड न कर जाए जिसमें हम फंस जाएं। फिर होली का त्यौहार भी नज़दीक आ रहा था। उसके ससुराल वालों ने आपस में विचार विमर्श किया कि यह सही समय है इसे इसके मायके, इसके माता पिता के पास भेजने का। गणेशी का पति जाने की तैयारियां शुरू करने लगा और गणेशी को अपने परिवार में जो उसके माता पिता थे उसके पास छोड़ आया और वह जाते हुए कहने लगा कि मैं एक महीने के बाद गणेशी को लेने आऊँगा और एक महीने के बाद गणेशी को भेज देना। गणेशी का पति अपने घर अपनी ससुराल से उसी दिन लौट आया, गणेशी को उसके माता पिता के पास छोड़कर। गांव में ससुराल वाले जो अपनी पहले जैसी जिंदगी जीने लगे और वे लोग जो गणेशी को भूल गए। गणेशी यहाँ पर मुश्किल से छः महीने गुजार कर गई थी अपनी ससुराल में, लेकिन सभी ससुराल वालों ने उससे तौबा कर ली थी। उसके पति को गणेशी को उसके माता पिता के पास सही सलामत भेजना उन्हें सही लगा था कि कल को कुछ ऊंच नीच हो गई तो उसके मायके वाले हम पर कोई केस ना कर दें और हम आफत में ना फंस जाएं। गणेशी की पति को समझ में आ गया था कि यह औरत घर नहीं चला सकती और मेरे तीन बच्चे भी बड़े परेशान रहते हैं, इसलिए उसने बहुत सोच समझकर गणेशी को छोड़ देने का फैसला कर लिया था। धीरे धीरे समय बीता और एक महीना फिर दो महीने ऐसे करके कई महीने निकल गए। गणेशी की दूसरी ससुराल वाले भी अब उसे लेने नहीं आए। गणेशी की वहाँ कोई ज़रूरत नहीं थी क्योंकि उसकी ज़रूरत वहाँ ख़त्म हो गई थी। इतने बड़े बच्चे कैसे उसे माँ मान लेते। जो औरत खुद बच्चों जैसी हरकतें करती थी वो क्या समझे माँ का स्वभाव क्या होता है। गणेशी ने अपने होशो हवास में सिर्फ क्रीम पाउडर लगाना ही वह जानती थी और कोई भी हुनर उसके अंदर नहीं था।
गणेशी एक बार फिर से अपने माँ बाप के घर आ गई। गणेशी अब खुश रहती थी कि उसकी सारी परेशानी से जो उसे मुक्ति मिल गई। अपने मायके में मर्जी से रहती, मर्जी से खाती, पर अब उसके माता पिता पहले जैसी नज़र से उसे नहीं देखते थे, पहला जैसा लाड प्यार उस पर नहीं करते थे। गणेशी के प्रति सम्मान भाव में मतलब अब फर्क आ चुका था। जरा सोचो, जिसकी बेटी एक बार दूसरी बार भी अपनी ससुराल और पति द्वारा छोड़ी जाती है तो उसके खुद के माता पिता और समाज और रिश्तेदारों का व्यवहार भी उसके प्रति बदल जाता है। इस लड़की को कोई नहीं निभा सकता, जिसकी थोड़ी हरकतें कम अकल और पागल जैसी हो तो उसे कौन निभाएगा, और ऊपर से गृहस्थी की कला में भी निपुण ना हो। थोड़े दिनों बाद पता चला गणेशी एक बार फिर से माँ बनने वाली है और अब उसे अपने माता पिता के साथ ही रहना था। जिंदगी ऐसे ही चलती रही। गणेशी के दोनों भाई काम करने जाने लगे। दोनों भाई अच्छा कमा लेते थे, लेकिन छोटा भाई मकानों में मार्बल लगाने का काम करने लगा। इस कार्य में वह अच्छा कमा लेता था। किराए में रहते थे पर घर सही तरीके से चल रहा था। गणेशी अपनी माँ के साथ बीड़ी बनाने का काम करती और उसके पापा भी कभी कभी मजदूरी करने चले जाते। गणेशी के माता पिता की आर्थिक स्थिति ठीक से सुधर गई थी। दोनों भाई निरंतर काम पर जाते और किसी से बेवजह फालतू की कोई बातचीत नहीं करते थे। वे सीधे अपने काम पर जाते और सीधे घर वापस लौट कर आते। गणेशी को मायके में रहते हुए चार पाँच महीने जो बीत चुके थे, अब उसका थोड़ा सा पेट दिखने लगा था। गणेशी अब थोड़ी बदलने लगी। उसके माता पिता उसे सही ढंग से नहीं रख रहे थे। धीरे धीरे बहुत से बदलाव आने लगे गणेशी के जीवन में। गणेशी के माता पिता और परिवार वाले एक बार और उसकी दूसरी ससुराल में खबर भेजी कि वो गणेशी जो माँ बनने वाली है और उसके पेट में बच्चा है, आप अपने साथ आकर उसे ले जाओ। पर उसकी ससुराल वाले नहीं आए और उन्होंने कह दिया कि हमें नहीं आना है, आप ही संभालो अपनी पागल बेटी को, यह हमारे घर गृहस्थी के लायक नहीं है, हमारा गणेशी से कोई रिश्ता नहीं है। उन्होंने यही संदेश वापस भिजवा दिया। वो लोग गणेशी को लेने नहीं आए। लेकिन देखिए गणेशी की जिंदगी बीस साल की उम्र में दूसरी ससुराल वालों ने भी उसे छोड़ दिया। गणेशी के माता पिता पर जैसे पहाड़ आ टूटा, हमारी बेटी का अब कोई नहीं अपनाएगा। दोनों माता पिता चिंतित हो उठे, आखिर हमारी बेटी के साथ यह सब क्यों हुआ।
गणेशी के पिता शराब पीते थे और शराब पीकर जब घर आते तो वह बहुत सारी बातें गणेशी की माँ को सुनाया करते, उसे डांटते और कहते, तूने अपनी बेटी को ढंग से नहीं सिखाया और ना ही उसे कोई संस्कार और लक्षण दिए। यह सब तेरी गलती से हो रहा है। अगर तू गणेशी को शुरू में अकल देती, समझाती, बेटी इस तरह घर का काम काज करते हैं तो वह जरूर सीख जाती। ये जो गणेशी मेरी बेटी के साथ हो रहा है उसके लिए तू जिम्मेदार है। वह अपनी पत्नी को बहुत डांटता और बेटी को ढंग से दुनिया के तौर तरीके सिखाना माँ का काम होता है, लेकिन तूने नहीं सिखाया। अगर यह दुनिया के तौर तरीके ढंग से गृहस्थी बसा लेती तो आज हमारी बिटिया सुख से शांति से अपने घर पर रहती। हमारी किस्मत ने जो हमारी बेटी को दो बार शादी की और दोनों बार वह छोड़ी जा चुकी है। किशनलाल गणेशी के पापा जब ज़्यादा दुखी होते तो वह गणेशी को भी भला बुरा सुनाते। गणेशी सुनती रहती और बीड़ी बनाती रहती। गणेशी अब घर के काम में माँ का हाथ बटाना शुरू करती, पर गणेशी पूरी रसोई कभी नहीं संभाल पाई और उसके पापा रोज शराब पीकर आते और प्रतिदिन अब उसके बापू की शराब पीने की आदत बन गई। गणेशी की अब उसके मायके में इज्जत कम होने लगी थी। उसके माता पिता आए दिन उसे ताना मारते। गणेशी अपने माता पिता के लिए बोझ बन गई थी। उसे दो वक्त की रोटी सुकून से नसीब नहीं होती थी। हर दिन उसे ताने दिए जाते। सब कुछ ऐसे ही चल रहा था। गणेशी के अच्छा जो भाई अच्छा कमाने लगे थे, इसलिए बड़े भाई कमल के लिए एक रिश्ता आया। रिश्ता हरिद्वार से आया था। लड़की वाले हरिद्वार में गंगा नदी के किनारे पर कहीं किसी गरीब बस्ती में रहते थे। बातचीत चली तो लड़की वाले लड़के को देखने आ गए। लड़का उन्हें पसंद आ गया। लड़की के पिता ने कहा कि पहले आप हमारी बेटी को देख लो, फिर आप बात को आगे बढ़ाते हैं। गणेशी के माता पिता कहने लगे, ठीक है, हमें कुछ समय दे दो, फिर हम लड़की देखने हरिद्वार आएंगे। लड़की वाला कहने लगा, ठीक है, आप जब आओ तो हमें खबर कर देना। और यह कहकर लड़की वाले चले गए। कुछ दिनों बाद जब गणेशी के माता पिता पैसा का इंतजाम कर लिया तो वे एक दो अपने रिश्तेदारों को साथ लेकर हरिद्वार चले गए। हरिद्वार पहुंचकर उन्होंने लड़की देखी और हरिद्वार में देवी देवताओं के दर्शन किए, गंगा स्नान किया और फिर अपने तैयार होकर अच्छी तरह से घूम फिरकर लड़की को पसंद करके वापस अपने शहर आ गए। सभी हरिद्वार से सकुशल अपने घर पहुंच गए थे। लंबा सफर तय किया था, इसलिए सभी थक चुके थे और नहाकर खाना खाकर सो गए। कुछ देर आराम करने के बाद गणेशी के पिता कहने लगे और बताने लगे कि लड़की तो अच्छी है, घर भी ठीक है, दो बहन है, दो भाई हैं। अपने कमल से लड़की कद में थोड़ी छोटी है पर शकल सूरत अच्छी लगती है। पांच क्लास तक पढ़ी है, अपना कमल भी आठ तक पढ़ा है, जोड़ी सही है। अगर हाँ में जवाब आता है तो गुण सही मिलते जुलते हैं तो शादी कर देंगे।
गणेशी की माँ तो कहने लगी, चलो अच्छा है, अपने एक लड़के का तो विवाह हो जाएगा और बहू घर में आ जाएगी, पर अब अपने घर को बदलना पड़ेगा हमें। गणेशी के पापा कहने लगे, वो क्यों? गणेशी की माँ कहने लगी कि देखो अभी दो कमरे वाला मकान हमें देखना पड़ेगा। किशन लाल जो कहने लगे गणेशी के पापा, वो तो ठीक है, अगर रिश्ता तय होता है तो एक कमरा किराए पर और ले लेंगे, अभी अपना अपना काम करना शुरू कर देते हैं। और ऐसे ही समय बीतने लगा। कुछ समय बाद हरिद्वार से लड़की का पिता अपने बेटे के साथ शहर आया और गणेशी के घर आकर उसके माता पिता से मिला और उसने बताया कि रिश्ता उसको बहुत अच्छा लगा है और सबको साथ में बिठाकर बात कर लेते हैं। लड़की का पिता गणेशी के पापा से कहने लगा, हमें आपका लड़का पसंद है, आपकी कोई मांग हो तो हमें बता दीजिए और जो भी लेन देन करना है वह सब अभी बता दें। आपके बेटे को कुछ चाहिए तो विवाह से पहले बता दे, बाद में कोई नुक्स ना निकाले। अगर ये पहले बता देंगे तो सही रहेगा, सारी बातें अभी तय कर लेंगे। और आपका लड़का शादी करने के लिए राजी है, मतलब कमल को लड़की पसंद है, बिन पसंद की शादी में अड़चन खड़ी होती है, इसलिए आप कमल से भी पूछ लीजिए। लड़की का पिता कमल से कहने लगा, बेटा आपको कोई बात कहनी है तो हमें बेझिझक बता दो, मगर सगाई होने से पहले ही बता देना, बात में कोई बात मत करना। तो लड़की वाले कहने लगे कि सुना है आपकी बेटी को ससुराल वाले लेने नहीं आते, ऐसा क्यों है? क्योंकि लड़की वाले जो ये बात चल रही थी कि उनकी बेटी गणेशी काफ़ी सा दिनों से जो अपने मायके में रहती है। गणेशी के माता पिता कहने लगे, अरे भाई साहब ऐसी कोई बात नहीं है, बच्चा होने वाला है, उसके घर में कोई है नहीं, इसलिए आई है, कुछ महीने बाद अपनी ससुराल चली जाएगी, हमारे बेटे से आपकी बेटी को कोई तकलीफ नहीं होगी। गणेशी की माँ कहने लगी, लड़की की जो देखो जो माँ जो ध्यान करती है और ससुराल में कोई है नहीं तो आप समझ सकते हो, अपनी बेटी को मैंने इसलिए बुला लिया है। जो लड़की के लिए लड़की का लड़के का पिता बोला, जी देखो लड़की की माँ नहीं है, इसलिए पिता ज़्यादा छानबीन तो करता है और सोचते हैं कि रिश्तेदार ने घर बताया है तो अच्छा ही बताया होगा, घर वाले कोई धोखा तो देंगे नहीं रिश्तेदार। मेरी बेटी की माँ नहीं है, इसलिए मैंने माँ वाले सवाल कर लिए और पूछ लिया। लड़की का पिता कहने लगा कि आप लोग विचार बनाकर हमें बताएं कि कब क्या और कैसे करना है। अच्छा राम राम, हम, हम चलते हैं, सुबह की गाड़ी से हमें हरिद्वार निकलना है। गणेशी की माँ कहने लगी, अरे भाई साहब खाना खाकर जाओ। तो लड़की का पिता कहने लगा, अरे कैसी बात करती हो बहन जी, अभी तो जो बेटी की ससुराल में खा नहीं सकते हैं, और अच्छा धन्यवाद चलते हैं। और यह कहकर लड़की का जो पिता और भैया उनसे आज्ञा लेकर चले गए।
लड़की वालों के जाने के बाद घर में बातें होने लगी। लड़की तो सुंदर है, गोरी है, पढ़ी लिखी है और शादी भी अच्छी हो जाएगी। लड़की का नाम गायत्री है। गणेशी कहने लगी, भाभी का नाम तो अच्छा है, कमल और गायत्री की जोड़ी भी अच्छी है। मम्मी, गणेशी खुश होकर कहने लगी, तो पापा से बोलो कि जल्दी से ब्याह का मुहूर्त निकलवाएं। किशन लाल तो कहने लगा, ठीक है, मैं कल ही गुण मिलवा लेता हूँ और शादी का मुहूर्त देखता हूँ कि कब का निकलता है। अगर सब कुछ सही रहा तो शादी जल्दी कर लेंगे। गणेशी का छोटा भाई मनोज कहने लगा, हाँ पापा, शादी जल्दी कर लेंगे। अब तो मैं भी अच्छा कमाने लगा हूँ, मैं भी बहुत पैसे इकट्ठे कर लूँगा। अब तो ठेकेदार के साथ बराबरी का हक लेता हूँ, सो पैसों की तो कोई चिंता नहीं है। अभी तो काम का सीजन अच्छा चल रहा है। सभी चर्चा करके और भोजन खा के रात को सो गए। सुबह रोज के अनुसार अपने कार्यों की दिनचर्या में लग गए। गणेशी के दोनों भाई काम पर जाते और पापा नहाकर खाना खाकर पंडित जी के पास चला गया। लड़का लड़की दोनों की कुंडली मिलवाने के लिए। कुंडली में सभी सही और अच्छे ग्रह मिल रहे थे और एक महीना में सगाई कर सकते हैं, पंडित जी ने कहा, और तीन महीने बाद विवाह का मुहूर्त निकल रहा है। पंडित जी कहने लगे, यह मुहूर्त बहुत अच्छा है और उस पर विचार करने के बाद आप घर परिवार में विचार कर लो और मुझे बता देना कि कब सगाई कर रहे हो और मैं मंत्र पढ़ने आ जाऊंगा। गणेशी के पापा बोले, पंडित जी कैसी बात करते हो, हम सभी आपको ही तो बुलाते हैं हर कार्य में। अच्छा ठीक है, लीजिए अपनी दक्षिणा और अब मैं चलता हूँ, आपको बता दूंगा कि कब प्रोग्राम बनाया है। और वह पंडित जी को हाथ जोड़कर नमस्कार करके वहां से चला गया। कुछ दिन बीते, सब कुछ अच्छी तरह से चल रहा था, पर एक दिन बहुत बड़ी बात सामने आ गई। गणेशी के भाई कमल का रिश्ता लगभग तय हो गया था। शादी की तैयारियां घर में चल रही थी और जो लड़की गायत्री भी सुंदर और संस्कारी थी, उनके गुण भी अच्छे मिल गए थे। पता नहीं कमल के मन में क्या आया, उसने शादी करने से इनकार कर दिया और कहने लगा, मुझे शादी नहीं करनी है। किशन लाल कहने लगा, अरे तू पहले क्यों नहीं कुछ बोला, अब बाद में बोल रहा है, क्या सब हंसी मजाक है? इतने दिनों से क्या गुड्डे गुड़िया का खेल चल रहा है? सब कुछ पता है कि शादी करने की बात चल रही है, तो तू हमें पहले भी तो बता सकता था कि मुझे शादी नहीं करनी है। अब किशन लाल का गुस्सा बहुत, जो वह अपने गुस्से में अपने बेटे को डांट रहे थे, गुस्से में कहने लगा, क्या लड़की पसंद नहीं है तुझे? अपने आप को हीरो समझ रहा है? क्या वजह हो गई है? किसी ने कुछ कहा है या लड़की ने कुछ बाद में बताया है? इतने अच्छे घर में शादी हो रही है, ससुर के नाती नखरे दिखा रहा है। कमल कहने लगा, पिताजी अब कोई बात बात नहीं है, बस मुझे शादी नहीं करनी है, मेरा मन नहीं कर रहा कि मैं शादी करूं।
अब किशन लाल कहने लगा, मन नहीं कर रहा तो तू सही कर भी क्या रहा है? तू सही कमा रहा है, तेरा काम सही है, अच्छा है, कोई और लड़की पसंद है तो वो बता दे, आखिर तू क्यों मना कर रहा है? किशन ने जो किशन से जो कमल कहने लगा, नहीं पिताजी, मुझे कोई शादी नहीं करनी है। इस बात को लेकर घर में जो बवाल मच गया। कमल काम पर नहीं गया उस दिन, सारे दिन घर में पड़ा रहा, पूरे दिन घर में कहा सुनी होती रही। और गणेशी के पापा शाम को शराब पीकर आ गए और घर में घुसते हुए जो गणेशी पर चिल्ला पड़े, एक तो ये परमेश्वरी दो दो जगह से छूटी बैठी है और हमारी छाती पर जो मूंग दल रही है, और एक ये कपूत हैं, सब कुछ तय हो जाने के बाद इन्हें ब्याह ही नहीं करना है। गणेशी की मम्मी खाना पकाते हुए कहने लगी, बताओ भगवान ने अच्छे घर में अच्छी शादी करना चाहिए पर इसे करना ही नहीं है। अपने लड़के का दिमाग खराब हो गया। सच में ये बहन भाई जो हमें बड़ा परेशान कर रहे हैं। देखो कमल को दिन भर से खटिया पर पड़ा है, क्या करें ये लड़का और यह लड़की, बड़े इन्होंने हमारे खून पी रखे हैं, बड़े मुश्किल से इन्होंने कहीं जो दे इज्जत लायक छोड़ेंगे ही नहीं। इस मुसीबत से कैसे बचें? लड़की वालों को तो खबर करनी होगी, पता नहीं अब वह क्या करें। और बेचारे की बीवी भी नहीं है और यह सब बातें सुनकर ना जाने क्या सोचेगा। देखते हैं अब हमारी गलती थोड़ी है। किशन कहने लगा कि हमने क्या किया है, यह तो इस नालायक कपूत की गलती है जो शादी नहीं करनी है। हम थोड़ी ना ना कर रहे हैं, साफ साफ बात करते हैं, फिर जो होगा सो देखेंगे। शाम को गणेशी का छोटा भाई मनोज कुमार काम करके घर वापस आया तो घर वाले उसके सामने वही बातें करने लगे जो सारे दिन से घर में चल रही थी। मनोज कहने लगा, इसको शादी क्यों नहीं करनी है भाई, क्या बात है, लड़की अच्छी है और हम सब साथ रहेंगे, जिससे ज़्यादा खर्चा भी नहीं बढ़ेगा। हम बड़ा कमरा किराए पर ले लेंगे, पैसा मैं भर दूंगा, मुझे तो देख कोई दिक्कत नहीं है, तेरी शादी हो रही है, तुझे शादी करने में क्या परेशानी हो रही है, जबकि पैसा लगाने के लिए मैं तैयार हूँ। तो वह कमल कहने लगा, तुम लोगों की समझ में नहीं आया, मुझे शादी नहीं करनी है, नहीं करनी है। कमल जोर से चिल्लाने लगा तो पड़ोसी भी सुनकर उनके पास आ गए और आसपास के लोग पूछने लगे, अरे क्या दिक्कत हो गई है, बाहर चिल्लाने की आवाज़ आ रही है। गणेशी के घर वाले बोले, अरे कुछ नहीं, आपस में बातें कर रहे थे। तो अड़ोसी पड़ोसी जो वापस चले गए। गणेशी का छोटा भाई मनोज कुमार बड़ा समझदार था और दसवीं फेल तक पढ़ा था। वह ठेकेदार के साथ साथ काम करने लगा था और खूब पैसे कमाने लगा था। मनोज कहने लगा, कल बिचौलिए को बुला लेते हैं जिसने रिश्ता कराया था, उसको बुलाकर बात करते हैं, मना कर देंगे, देखते हैं क्या कहते हैं। कल घर पर मैं रहूंगा, कल मेरी छुट्टी है। गणेशी के माता पिता कहने लगे, ठीक है बेटा, बिचौलिया को बुला लेते हैं और क्या कर सकते हैं, अब तो इतना अच्छा रिश्ता छोड़ना ही पड़ेगा।
इस नास पीटे करम जले की तो बुद्धि जो सड़ गई है। जब तभी जो गणेशी की मम्मी जो बुदबुदाने लगी और बड़बड़ करने लगी, इसने तो जो ना अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है, नास पीटे, तेरे लिए इतना अच्छा रिश्ता आया, ना मार के तू कहीं का राजा भोज। तो गणेशी कहने लगी, अब काहे को मम्मी तुम भी जो बड़बड़ कर रही हो, रहने दो, जब भैया ने मना कर दिया तो कर दिया, मत करो उसकी शादी, पर मुझे रोटी सब्जी दे दो, बड़ी जोर की भूख लगी है। यह सुनते ही गणेशी की मम्मी बिफर पड़ी, बोली, ले तू रोटी खा ले, तुझे तो जो ना तेरे पेट में आग लगी रहती है बस, मुझे तो रोटी खानी है, रोटी खानी है, तुझे घर की मुसीबतों से कोई मतलब नहीं है, एक तो तू तो बस भूखी ही रहती है, अरे इधर आकर तूने हमारी छाती पर मूंग दल रखी है, मूंग। अगले दिन बुलाने से जो बिचौलिया आ गया, किशन लाल ने लड़की के रिश्तेदार जो बिचौलिए को जानते थे वो भी घर पे बुला लिए। नाश्ता पानी करने के बाद सब एक जगह बैठकर बीड़ी जलाकर बातें करने लगे। गणेशी के पापा बोले, भाई बात ऐसी हो गई है कि मेरा बेटा कमल शादी करने के लिए इनकार कर रहा है, उसे शादी नहीं करनी है। लड़की के रिश्तेदार कहने लगे, क्या शादी नहीं करनी है, क्यों मना कर रहा है? जोर से बोले, ऐसे कैसे एकदम से मना कर सकते हैं, कुछ लेन देन दान दहेज की बात है क्या? गणेशी के पापा बोले, अरे भाई साहब ऐसी वैसी कोई बात नहीं है, ना ही दहेज की कोई बात है, पता नहीं लड़के के मन में क्या आ गया, उसने मना कर दिया कि शादी नहीं करनी। हमने उसे बहुत समझाया, हमारे घर में झगड़ा भी हो गया, पर वह ऐसी बात पर अड़ा है कि शादी नहीं करनी है। बिचौलिया शादी कराने वाला और उसके रिश्तेदार कहने लगे, लड़के को इधर बुलाओ, हम बात करके देख लेते हैं। गणेशी के पापा ने कमल को बुलाया। कमल आया और वहां पर आकर खड़ा हो गया। वे लोग बोलने लगे, बैठो बेटा। कमल बैठ गया। वे पूछने लगे, क्या लड़की तुम्हें पसंद नहीं आई? कमल कहने लगा, जी देखो लड़की तो अच्छी है, मुझे लेकिन शादी करनी ही नहीं है, बस मैंने मना कर दिया कि नहीं करनी तो नहीं करनी, अब मुझे कुछ नहीं कहना। वे लोग आपस में बातें करने लगे और गणेशी के पापा से कहने लगे, लड़की की बेचारी की माँ तो है नहीं और उसके दो छोटे छोटे भाई हैं, बाप बड़ी परेशानी उठाकर बच्चों का पालन पोषण करता है, ऐसे में सीधे मना करेंगे तो उस पर क्या बीतेगी। यह यह तो बहुत गलत है, क्योंकि लड़की का पिता सोचेगा कि हमने कोई कमी की है या कोई गलती की है, ऐसा मना करना सही नहीं है और उसका समस्या का समाधान हमें निकालने की सोचते हैं कि इसका कोई हल निकल जाए। बहुत सोच विचार के बाद लड़की के रिश्तेदार कहने लगे, किशन लाल जी आप अपने छोटे बेटे का रिश्ता ले लीजिए, देखिए लड़की भी सही है और तुम्हारा छोटा बेटा भी अच्छा कमाने लगा है, तो इसी का रिश्ता कर दो और जोड़ी भी बहुत अच्छी जमती है, क्या बोलते हो?
तो किशन लाल कहने लगा, धीरे से मनोज से पूछ कर देखूं, अगर मनोज कहाँ कह देगा तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है। मनोज वहीं खड़ा था। वो कहते हैं ना, मन, वो कहने लगे, मनोज सोच लो, लड़की तुम सबने देखी है और पसंद भी हो और पढ़ी भी है, तो क्यों ना अच्छा रिश्ता तोड़ते हो, तुम शादी कर लो। मनोज थोड़ी देर के लिए चुप हो गया, फिर बोला, जो ठीक लगता है सो करो, मैं तो करने के लिए तैयार हूँ। लड़की के रिश्तेदार कहने लगे, तो हम बात करते हैं लड़की वालों से, एक बार लड़की को लेकर आ जाएंगे और जो तय होगा सब यहीं हो जाएगा और लड़की लड़का एक दूसरे से मिल लेंगे, अगर बात बनती है तो पक्की भी यहीं कर देंगे। अब किशन लाल बहुत खुश था। वह हंसते हुए कहने लगा, हाँ ऐसे ही सही है, आप जल्दी से बुला लो, हम सब तैयार हैं। गणेशी की माँ भी बहुत खुश हो गई और गणेशी को भी बहुत खुशी हुई। सारे खुश था सारा परिवार और शादी की तैयारियां करने लगे। अब गणेशी के छोटे भाई मनोज कुमार की शादी गायत्री से तय हो गई। कुछ महीने में शादी का दिन आ गया और सही रीति रिवाजों से शादी संपन्न भी हो गई। मनोज और गायत्री की शादी अच्छी तरह से निपट गई थी। कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ और ना ही शराब पीकर किसी ने बवाल मचाया। सब कुछ सही ढंग से चल रहा था। कमल को कोई फर्क नहीं पड़ा कि गायत्री की शादी उसके छोटे भाई से हुई, बल्कि वह तो खुश था और मेहमानों से हंसकर जो बात कर रहा था। शादी के बाद कुछ ही दिनों में सास बहू की बहुत ही अच्छी जमती थी। ना कोई आवाज़ ना कोई झगड़ा, दोनों माँ बेटी के जैसे रहती। गायत्री बहुत अच्छी बहू साबित हुई थी। गणेशी जो मायके में रह रही थी उसके सात महीने के लगभग हो गए थे। गणेशी का पेट अब बड़ा दिखने लगा था। गणेशी की माँ अब तो उसको बहुत ताने मारती और बोलती, इधर ही बैठी है नास पीटी, अपने घर में नहीं गई। ऐसे गायत्री जैसे काम करती तो अपनी ससुराल में राज करती, इधर छाती पर चढ़ी रहती है, कभी ससुराल में कोई काम नहीं किया। बहू गायत्री गणेशी को कभी कोई ताना नहीं सुनाती थी और उसका खाना परोस कर देती थी। गायत्री एक अच्छी बहू के सारे धर्म निभाती थी। मनोज और कमल दोनों एक साथ रहते थे, हंसते बोलते थे। दोनों भाइयों में कभी भी झगड़ा नहीं हुआ। गायत्री दोनों को खाना परोस कर देती थी। कभी कभी दोनों भाइयों में अनबन हुई। गायत्री अच्छी तरह से जानती थी कि गणेशी माँ बनने वाली है और मेरी ननंद की अकल थोड़ी कम है, पर वह गायत्री से कभी झगड़ा नहीं करती थी। गणेशी गायत्री को भाभी भाभी पुकारती थी। घर में गायत्री को कोई दुख नहीं था, सभी अच्छा बर्ताव करते थे और गायत्री भी सबसे इज्जत से पेश आती थी। प्रत्येक मेहमान का आदर स्वागत सत्कार करती, सबसे अच्छा व्यवहार करती।
अब जैसे जैसे दिन कट रहे थे, गणेशी की मानसिक हालत खराब होने लगी थी। वह अजीब से बर्ताव किया करती थी। उसकी भाभी और माँ उसकी देखभाल करती। माँ कभी कभी गुस्से में गणेशी को ढेर सारी गालियाँ सुनाती। धीरे धीरे गणेशी के नौ महीने पूरे हो चुके थे। अब उसकी डिलीवरी किसी भी समय हो सकती थी। गणेशी की हालत बिगड़ती जा रही थी। एक दिन उसके पेट में जोर का दर्द उठा। गणेशी की माँ और भाभी भाई सभी परेशान हो गए। वे लोग गणेशी को ताई माँ को भी बुला लाए और आखिर उसके बच्चा पैदा होने वाला था। सभी जल्दी से उसे सरकारी अस्पताल ले गए। गणेशी को भर्ती कर दिया। नर्स गणेशी को रूम के अंदर ले गई। वो लोग इंतजार कर रहे थे कि आगे क्या होगा। थोड़ी देर में नर्स आई और कहने लगी, गणेशी ने एक बेटे को जन्म दिया है। यह सब सुनकर बहुत खुश हो गए। गणेशी अब माँ बन चुकी थी। गणेशी माँ तो एक बार पहले भी बनी थी, पर बच्चे को किसी प्रकार जीवन जो उसका समाप्त कर दिया था। अब गणेशी दूसरी बार माँ बनी है। खैर भगवान का शुक्र है कि बच्चा और माँ दोनों सही सलामत थे और डिलीवरी भी नॉर्मल तरीके से हुई थी। गणेशी की माँ कहने लगी, देख गणेशी, तेरा बच्चा तुझे लड़का हुआ है, देख कैसे देख रहा है। गणेशी की माँ बच्चे को गणेशी के पास लिटा देती है और कहने लगी, बच्चे को दूध पिलाने की कोशिश करो, बच्चा भूखा है। तभी नर्स आई और कहने लगी, इसको पहले उठकर बिस्तर पर बैठाकर बच्चे को गोद में लेकर अपना दूध पिलाना है, चलो चलो उठो बैठो और दूध पिलाओ। फिर गणेशी की ताई मदद करने लगी और गणेशी पहली बार बच्चे को दूध पिला रही थी। गणेशी हंसते हुए बोली, बड़ी मम्मी बड़ी मम्मी देखो ना ये कैसे दूध पी रहा है। बड़ी मम्मी बोली, अब जब भी दूध पिलाएगी तो यह ऐसे ही पिएगा। गायत्री का फोन आया। फोन पर वह बात करने लगी कि दीदी को जो बच्चा हुआ कैसा है। तो गणेशी कहने लगी कि बहुत छोटा सा है। गायत्री बोली, अभी तो छोटा सा ही होगा, अच्छा है ना। सारे परिवार वाले अब गणेशी का ख्याल रखते और भाभी घर से खाना और दूध सारी चीज़ें हॉस्पिटल में भेज देती। कमल और मनोज दोनों भाई खुश थे क्योंकि वे दोनों मामा बन चुके थे और बहन की देखभाल भी करते थे। दो दिन में अस्पताल से छुट्टी कर दी गई। सभी बच्चे के साथ घर में आ गए। गायत्री मामी बन गई और घर के कामों में लग गई। घर में ढेर सारा काम बढ़ गया था। गणेशी माँ तो बन गई, पर उसकी अकल और भी कम हो रही थी। वह अपने बच्चे को सही तरीके से दूध भी नहीं पिला पाती थी, ना ही बच्चे की देखभाल करती थी। बच्चे की पूरी जिम्मेदारी गणेशी की भाभी गायत्री को निभाने लगी। सास बहू दोनों मिलकर घर का काम संभालती और बच्चे का अच्छे से ख्याल रखती। सास बहू में कभी झगड़ा नहीं होता था। गणेशी का छोटा भाई मनोज हमेशा यही कहता कि यह मेरा बेटा है और मैं अपने बच्चे को, अपने भांजे को जो बेटे की तरह मानता हूँ। बच्चे के लिए हर चीज़ आती, बच्चे को सभी प्रेम करते थे।
दो मामा मामी, नाना नानी उस अभागे बच्चे का प्यार से लालन पालन करते थे। गणेशी को अब अपने बच्चे से कोई लगाव नहीं था। वह ऐसी ही थी मानो उसने किसी बच्चे को जन्म दिया ही नहीं हो, वो माँ बनी ही नहीं हो। गणेशी तो अब तो बैठी या लेटी रहती, अब वह कुछ काम भी नहीं करती। उसका व्यवहार दिन प्रतिदिन बदल रहा था, जैसे वह अपना अतीत भूलती जा रही थी, मानो वह अपनी जिंदगी से जुड़े हर लम्हे मिटा रही थी। भाभी खाना खाने को दे देती तो वह खाकर बर्तन वहीं छोड़कर पलंग के नीचे घुस जाती। पता नहीं उसे क्या हो रहा था, उसकी जिंदगी में क्या होने वाला था। गणेशी हर रोज नहाती भी नहीं थी। वो तो अपने बच्चे को अपना बेटा समझती ही नहीं थी। बच्चा रोता तो वह कहती, ओ भाभी, इस बच्चे को चुप करा लो, कैसा मुंह फाड़ कर रो रहा है। बच्चा इतनी देर रोता रहे पर गणेशी बच्चे को हाथ नहीं लगाती थी। भाभी और माँ दोनों बहुत परेशान होती। गणेशी बस खाती और सोती और हर बात पर हंस देती, बस उसकी समझ में कुछ नहीं आता। एक दिन उसकी माँ ने डांट कर उसे भगा दिया और कहा, जा यहाँ से, इधर पड़ी पड़ी खाती रहती है, अपने बच्चे को भी बिल्कुल नहीं संभालती। हम तेरी तरह इसकी जो कदर कर रहे हैं और तेरे बच्चे की भी कदर कर रहे हैं, और जाती नहीं है यहाँ से, कहीं भी जा, कहीं जाके मर जा। अब गणेशी गुस्सा होकर घर से चली गई और अपनी बड़ी मम्मी के घर आकर रहने लगी। बड़ी मम्मी भी अच्छी तरह से उसे रखती थी और खाना खिलाती थी। बड़ी मम्मी के भी एक बहू है, वो भी बहुत सुशील और समझदार थी। मन लगाकर घर का सारा काम काज करती और अपने मेहमानों का बड़े आदर सत्कार करती थी। वह भी बहुत ही संस्कारी बहू थी। बड़ी मम्मी की बहू गणेशी को नहलाने को बोलती, सफाई से अब उसके जो कपड़े पहनने और सफाई से रहने के तरीके सिखाती, पर गणेशी तो गणेशी थी, उसके पल्ले कुछ नहीं पड़ता। वह तो सब गुड़ गोबर एक कर देती। आठ दस दिन बड़ी मम्मी के यहाँ रहने के बाद गणेशी एक दिन उनके घर से बिना बताए चली गई। घर वाले सब उसे ढूंढ ढूंढ कर परेशान हो रहे थे। गणेशी अपने माता पिता के घर पहुंच गई थी। उसकी बड़ी मम्मी को जब पता चला कि वह अपने घर पहुंच गई है तो उन्होंने संतोष की सांस ली। अब गायत्री एक दिन घर में अकेली थी और माँ किसी काम से बाहर गई थी। अब जो गणेशी बार बार चुपचाप घर से बाहर निकल जाती थी, उस दिन भी वह घर से चुपचाप घर से बाहर निकल गई। किशन लाल का परिवार अब गणेशी के कारण बहुत दुखी हो गया था। गणेशी घर से कभी भाग जाती, जब उन्हें लगता कि वह कहीं निकल गई है तो वह उसे ढूंढने जाते। वह सड़क पर निकल जाती या बाजारों में पागलों की तरह घूमती रहती। कभी कभी तो एक दो घंटे इधर उधर भटकती फिरती, जिस कारण लोग उसे आवारा और अकेला समझकर उसके पीछे पड़ जाते। लड़के भी उसका पीछा करने लगे। इस कारण उसके घर शिकायत आती कि तुम्हारी लड़की वहां पर है और उसके पीछे शराबी पड़े हुए हैं। ऐसी बातें रोज सुनने को मिलने लगी।
घर वाले उसे बाहर जाने से रोकते, पर वह मानती नहीं थी। रोज के किस्से से निपटने के लिए उन्होंने एक उपाय निकाला। वो गणेशी को घर के अंदर बंदी बनाकर रखने का फैसला कर लिया। ना वह बाहर जा सकेगी और न शिकायतें आएंगी। यही सभी को सही लगा। इस मुसीबत को संभालने का यही सही तरीका था। गणेशी अपनी याददाश्त भूलती जा रही थी। उसके दिमाग का संतुलन बिगड़ चुका था। वह बार बार घर से भागने लगी। घर वाले उसकी इस हरकत से परेशान हो गए, इसलिए घर वालों ने गणेशी को पलंग से रस्सी से बांध दिया ताकि वह कहीं भागे नहीं। और अब वह पागलों सी हो गई थी। बस खाना पीना खाती और उसे जो करना है वो करती। दिन भर पलंग के नीचे घुसी रहती, लेटी रहती। उसे अपने बच्चे से कोई मतलब नहीं था। अगर उसके माता पिता और भैया भाभी ना होते तो उस बच्चे का क्या होता। सारे परिवार ने अपना सगा बेटा समझकर उसे पाल लिया। गणेशी की हालत बिगड़ती जा रही थी। कोई भी घर पर आता तो वह ना किसी से मिलती और ना ही पलंग के नीचे से बाहर निकलती। मानो उसे अब लोगों से डर लगने लगा था। भूख लगती तो खाना मांग लेती, खाकर पलंग के नीचे घुस जाती। अब तो रोज का यही नियम था उसका। गणेशी अब घर वालों पर बोझ बन गई। उन लोगों को उसकी कोई जरूरत नहीं थी, क्योंकि ना उसने कभी अपने बच्चे को संभाला और ना कभी बच्चे को हाथ लगाती थी। गणेशी की ऐसी दशा थी कि उसे एहसास ही नहीं था कि उसका एक बेटा है। बच्चा भी उसके पास नहीं आता था। वह मामी और नानी को ही अपनी माँ समझता था। इन्हीं दोनों को वह अपनी माँ समझता और उन दोनों से ही प्यार करता था और इन्हीं दोनों ने उसे माँ का प्यार दिया। गणेशी का बच्चा अब थोड़ा थोड़ा चलने लगा। गणेशी लड़के से राजू राजू कहने लगे और वह बहुत ही गोरा रंग का था और दिखने में बहुत तंदुरुस्त लगता था। मामा मामी ने उसे अपने बेटे के जैसे उसका पालन पोषण कर रहे थे। गणेशी को कभी कभी खुला रखते ताकि वह अपनी साफ सफाई और नहा सके। उन लोगों को गणेशी को बांध कर रखना उचित नहीं लगता था, इसलिए उसे खुला रखते कि गणेशी को खाना पीना सब कुछ ढंग से मिलता था। पर गणेशी की दिमागी हालत बिगड़ी हुई थी। मनोज और उसकी पत्नी गायत्री बहुत ही जल्दी अपने खुद के बच्चे के माता पिता बनने वाले थे। गायत्री का नौवां महीना चल रहा था। अब गायत्री काम कम कर पाती थी। डॉक्टर ने कहा कि गायत्री को ज़्यादा आराम की जरूरत है। गायत्री के शरीर में खून की कमी बताई गई, क्योंकि गायत्री बहुत पतली और कमजोर थी। ज़्यादा चलने फिरने से तबीयत बिगड़ सकती थी। घर के काम गणेशी की मम्मी संभालती तो वह भी कभी कभी परेशान हो जाती तो गणेशी को अपनी जिठानी के यहाँ भगा देती, क्योंकि गणेशी मदद तो करती नहीं थी और काम बढ़ाती थी। गणेशी अपनी ताई और ताई की बहू से अपने घर वालों की बुराई करती, मम्मी मुझे मारती है, गाली देती है और आज तो मुझे घर से भगा दिया। ताई कहती, चल तू अब यहीं पर रह और घर से कहीं जाना नहीं।
गणेशी एक दो दिन ताई के घर पर रहती, तभी मीरा बुआ वहीं आई और गणेशी के बारे में पूछने लगी और कहने लगी, गणेशी तुम्हारे घर पर कब से है? तो वह ताई की बहू कहने लगी कि बुआ जी ये तीन दिन से हमारे घर है, खाती तो पूरा भरपूर है पर काम चोर है, काम करने में मक्कारी दिखाती है, खा पी कर लेट जाती है, ना नहाने जाती है और ना साफ सफाई से रहती है। आज मैंने बहुत बार नहाने को बोला तब बड़ी मुश्किल से नहाई है, इसमें तो अकल है ही नहीं। मीरा बुआ ने कहा, तू सही कह रही है बहू रानी, इसमें काम चोरी भरी हुई है, यह काम करना ही नहीं चाहती, मक्कारी तो दिखाती है, नहीं तो अपने लड़के को नहीं संभालती और ना ही किसी भी काम में हाथ बटाने की सोचती है। ऐसे इसको कब तक बिठाकर खाना खिलाएंगे? गायत्री को बच्चा हो जाएगा तो वो भी अधिक काम नहीं कर पाएगी। इस परमेश्वरी को तो कुछ इसके दिमाग में बैठता ही नहीं है, बस बातें और बुराई करवा लो। मीरा बुआ गणेशी से कहने लगी, तू घर से भागती क्यों है और काम किया कर। गणेशी हंसते हुए बोली, बुआ बुआ मैं भागती नहीं हूँ, मुझे गाली देते हैं और कहते हैं चल भाग यहाँ से, सो मैं भाग जाती हूँ। बुआ कहने लगी, भाग कर कहाँ जाएगी? गणेशी हंसते हुए बोली, बुआ वो तो मैं बाजार में भाग जाती हूँ। और बाजार में जाकर क्या करती है? बुआ ने पूछा। तो गणेशी कहने लगी, मैं घूमती रहती हूँ और कहीं बैठ जाती हूँ। तो बुआ गुस्से में कहने लगी, तुझे कोई देखता नहीं है और कुछ कहता नहीं है कि बाजार में क्यों बैठी है? तो गणेशी कहने लगी, ओहो बुआ, हैं आदमी देखते हैं और हंसते हैं। गणेशी हंसते हुए बोली। तो बुआ बोली, यह तो पूरी तरह पागल है। तभी बहू कहने लगी, इसे समझाना पत्थर से अपना सिर फोड़ने के बराबर है बुआ जी। तो उसकी मीरा बुआ कहने लगी, सही कहा बहू, इसको कुछ भी लाज शर्म नहीं आती, जा तो बेशरम हो गई है और ढीठ भी बहुत ज़्यादा हो गई है। इसके माता पिता इसको बहुत दिनों से इसके नखरे झेल रहे हैं। बुआ अपनी भतीजे की बहू से कहने लगी। तो कहने लगी, अच्छा बहुत देर हो गई है, मैं जा रही हूँ। मीरा बुआ अपने घर के लिए चली गई। मीरा बुआ के जाते ही गणेशी भी गायब हो गई। जब गणेशी की ताई और ताई ताऊ जी आए तो वे बहू से अपने सास ससुर को जो बहू बताने लगी कि गणेशी अभी थोड़ी देर पहले न जाने कहाँ चली गई, कहीं भी नहीं दिख रही है, ना कुछ कह कर गई, पता नहीं कहाँ पर निकल गई है। ताई ताऊ इधर उधर ढूंढने लगे, गणेशी नहीं दिखी तो जल्दी से गणेशी को उसके माता पिता के घर देखने गए तो वह वहीं बैठी खाना खा रही थी और बातें बना रही थी।
गणेशी को घर पर देखकर बड़ी मम्मी को गुस्सा आ गया। वह बोली, क्यों री, तू भाभी को बताकर क्यों नहीं आई? वो बहू बेचारी परेशान हो रही है। जैसे ही मैं बड़े मैं बड़े काम से घर लौटा तो बहू ने बताया कि गणेशी ना जाने कहाँ चली गई है। मैं बैठ भी नहीं पाया, इधर उधर ढूंढता यहाँ आया, तेरी ताई भी ढूंढती हुई परेशान हो गई है, वो भी मेरे साथ आई है। तो आराम से अपने घर पर बैठी खाना खा रही है और हम सब चिंता में घुले जा रहे हैं कि कहीं कहीं पता नहीं कहाँ चली गई है। बड़ी मम्मी भी गुस्से में कहने लगी, इसने तो हमारा जीना हराम कर रखा है, वहाँ हम चिंता में घुसे जा रहे थे और यह जो महारानी है खाना खा रही है। देख सुन, उससे कहने लगी बड़ी मम्मी, ऐसे अब हमारे घर नहीं आना। देखो इसे घर का रास्ता तो याद रहता है, पर हम लोग जो सिखाते हैं समझाते हैं वो याद नहीं रहता। सुन ली, ऐसे बिन बताए हमारे घर नहीं आना और बिन बताए घर से बाहर नहीं निकलना, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। गणेशी की मम्मी कहने लगी, देखो जीजी कैसी है ये नास पीटी, जो समझ में इसको कुछ नहीं आता, यह तो हम सबको पागल बनाती है। देखो जीजी खाना खाकर बर्तन वहीं खिसका दिए, बस अब खाना हो गया, अब पलंग के नीचे घुसकर सो जाएगी, क्या करें इसका, सब जानते हैं जानबूझकर नादान बनती है पगली। यह कहकर बड़ी मम्मी अपने घर चली गई। ऐसे ही दो चार दिन गुजर गए और गायत्री के पेट में जो दर्द होने लगा, उसकी डिलीवरी का समय आ गया था। उसे अस्पताल लेकर गए। अस्पताल में गायत्री ने एक नन्ही सी परी को जन्म दिया। सब कुछ सही ढंग से हो रहा था। गायत्री भी ठीक थी और बच्ची भी स्वस्थ थी, इसलिए अस्पताल से जल्दी छुट्टी कर दी गई थी। अब गणेशी की मम्मी का काम बहुत बढ़ गया। वह अकेली और परेशान होती थी। डॉक्टर ने गायत्री को कमजोरी की वजह से आराम करने को कहा, इसलिए वो कुछ काम नहीं करती थी, सिर्फ अपनी और बच्चे की देखभाल में लगी रहती। गणेशी का बेटा भी नानी को परेशान करता। अब वह भी नौ महीने का हो गया था। बहुत सारी समस्याएं आने लगी। घर में दो दो बच्चे हो जाने से बहुत काम बढ़ गया था। अब तो गणेशी की माँ गणेशी को बहुत गाली देती, पर उस पर कोई असर नहीं होता। उल्टा दिन पर दिन गणेशी की मानसिक हालत बिगड़ने लगी। कुछ लोग कहते कि जहाँ पहले गणेशी की शादी हुई थी उस परिवार में पूजा पाठ जो भगवान की पूजा करते हैं, पर गणेशी की शादी उस घर में हुई, लेकिन उसने कभी कोई पूजा पाठ नहीं किया। इसी कारण गणेशी का जीवन बर्बाद हो गया। उस पर पितृदोष लग गया और वह पागलपन की शिकार होती जा रही है। गणेशी अब दिन पर दिन कमजोर हो रही थी। उसके घर वाले उसको अब पूछते ही नहीं थे कि उसने कोई दवा दारू भी कोई नहीं करवाता, ना ही कोई उसकी गौर करता था, ना ही कोई उसकी साफ सफाई पर गौर करता, ना ही खाने पीने पर। दोनों बच्चे भी धीरे धीरे बड़े हो रहे थे। गणेशी का बेटा अब तीन साल का हो गया और मनोज और गायत्री की बेटी दो साल की हो चुकी थी। गणेशी का बेटा स्कूल जाने लगा। उसका एडमिशन उसके मनोज मामा ने अच्छे स्कूल में करवा दिया था। नानी रोज बच्चे को स्कूल लेने जाती और छोड़ने जाती। गणेशी के माता पिता और भाभी भैया अपना कर्तव्य पूरी तरह निभा रहे थे, पर गणेशी की हालत में कोई सुधार नहीं आ रहा था। अब तो वह उनके घर को बहुत गंदा करने लगी। मेहमान घर आते पर हल्की बदबू आती रहती। इस वजह से किसी मेहमान पर खाना नहीं खाया जाता। लोगों का आना भी कम हो गया। किराए के मकान में रहने की वजह से आस पड़ोस के लोग ज़्यादा मतलब नहीं रखते थे। किराएदारों से मकान वाले जो कम ही बोलते थे। यह शहर की अच्छी खासी परंपरा है। रक्षाबंधन का त्योहार आ गया। रक्षाबंधन पर गणेशी की छोटी बुआ पार्वती आई। वो पहले अपने बड़े भाई को राखी बांधती और फिर अपने छोटे भाई किशनलाल के घर आती। पार्वती किशनलाल भाई को राखी बांधी और अपने जो दोनों भतीजों कमल और मनोज को भी राखी बांधी। गणेशी को ऐसे नीचे लेटा देखकर उसने पूछा, इसकी कैसी हालत हो रही है, क्यों गणेशी की दवाई नहीं करवाई? तो गणेशी की मम्मी कहने लगी, पार्वती गणेशी की मम्मी से जो रिश्ते में छोटी थी सो वह पार्वती को बिन्नू कहकर बुलाती थी। तो उसकी गणेशी की मम्मी कहने लगी, अरे बिन्नू, हमने सब करके देख लिया पर उसमें कोई सुधार नहीं हुआ। यह तो अपने आप पगलाती जा रही है, ना तो नहाती है ना किसी से बोलती है, बस ऐसे ही पड़ी रहती है। अगर रस्सी से बांधो ना तो भाग जाती है। अब तुम ही बताओ बिन्नू क्या करें, और भाई गई तो इसको कहाँ कहाँ ढूंढें, भाग जाती है, बड़ा परेशान करती है। दारू पीने वाले आदमी इसके पीछे पड़ जाते हैं, बहुत मुश्किल से ढूंढ पाते हैं। छोटे छोटे नाती पोते भी परेशान करते हैं। पार्वती ने कुछ सुनकर थोड़ा सा खाना चखी, क्योंकि उसके खाना भी जो उसे अच्छा नहीं लग रहा था। पार्वती को पानी पीना भी रास नहीं आ रहा था। वह अपने बड़े भैया के घर के लिए निकल गई। वहां जाकर उसने सारी बात बताई कि गणेशी की हालत तो बहुत खराब हो गई है, अब तो उसका क्या होगा भगवान जाने, मुझे बड़ा दुख हो रहा है। ऊपर से कुछ खाना पीना भी नहीं भा रहा था, इसलिए ऐसे ही चली आई। मैंने बोल दिया था कि मुझे जल्दी जाना है। गणेशी की बुआ तो अपने भाइयों के हालचाल पूछकर अपने ससुराल वापस लौट गई थी। ऐसे ही दिन बीत रहे थे। धीरे धीरे दिवाली का त्योहार आ गया। तब भाई दूज पड़ी तो कुछ रिश्तेदारों का आना हुआ। उन्हें पता चला कि अब गणेशी ने खाना पीना छोड़ दिया है। उसके भाई भाभी माता पिता गणेशी की कोई भी मतलब केयर नहीं करते थे।
गणेशी लंबे समय से बीमार चल रही थी। उसे खाना पीना कोई देता भी नहीं था। इस वजह से उसका शरीर कमजोर पड़ गया था। वह उठकर बैठ भी नहीं सकती थी। उसकी दुनिया बहुत दिनों से एक पलंग के नीचे कैद होकर रह गई थी। ठंड बढ़ जाती पर गणेशी उसी पलंग के नीचे पड़ी रहती। उसके परिवार वाले उसकी जिंदगी के लिए कुछ नहीं सोचते। बहुत तेज ठंड बढ़ रही थी। गणेशी के हाथ पैर ठंड से जकड़ गए, पर वह कुछ नहीं बोलती और ना ही कुछ खाती। दिसंबर जनवरी की ठंड आ गई। गणेशी का शरीर सह नहीं सका और जनवरी के महीने में एक दिन सुबह सुबह भूखी प्यासी ठंड बर्दाश्त न करने के कारण उसके शरीर में हलचल बंद हो गई और खबर मिली कि गणेशी इस दुनिया से विदा हो गई और वह हमेशा हमेशा के लिए सो गई। गणेशी अब मर चुकी थी। बस अपना बेटा और अपनी नासमझ अकल की यादें छोड़ गई। आपने देखा, एक लड़की के लिए उसका खुद होश में रहना जरूरी है। अगर लड़की अपनी देख रेख स्वयं कर लेती है और शादी के बंधन को सही तरीके से निभा लेती है तो वह अपना जीवन और अपना परिवार बना लेती है। गणेशी ने अपने जीवन की जिम्मेदारी को कभी नहीं समझा या उसकी समझ में नहीं आया। समझ में कम अकल थी उसके अंदर, जो कि वह थोड़े दिमाग से भी थोड़ी क्रैक थी, इसलिए अब हर किसी ने उसका साथ नहीं दिया। वह तो बेचारी अकेली रह गई। अगर कोई उसका समय पर इलाज कराता, उसे समझाता तो शायद गणेशी की जिंदगी इतनी दर्दनाक नहीं होती। गणेशी की कहानी दोस्तों अब यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।